देवरानी जी, अपने पति को मायके अपने साथ ही लेकर जाना। देवर जी खाना खा लीजिए, वरना बहुत देर हो जाएगी। सुरभि अपने देवर मनन से बोली, अरे भाभी, बस आधे घंटे और, वर्षा का फ़ोन आया है, वे इलाहाबाद पहुँच चुकी है। लेकिन वहाँ फर्रुखाबाद के लिए कोई बस नहीं है। मैं गाड़ी लेकर जा रहा हूँ, वहाँ बस के इंतज़ार में कब तक खड़ी रहेगी। आप खाना खा लेना, मेरा इंतज़ार मत करना। अच्छा तो बीवी को लेने की बहुत जल्दी है, इसीलिए शायद भूख भी नहीं लग रही है। मैं तो मजाक कर रही थी, आप जल्दी से जाओ और लेकर आओ मेरी देवरानी को। इतना कहकर सुरभि जल्दी जल्दी काम समेटने लगी, क्योंकि देवरानी इतने दिनों बाद मायके से आ रही थी। कितनी सारी बातों का पिटारा होगा उसके पास और फिर मायके से आ रही है तो शॉपिंग भी जाकर की होगी, वे सब भी तो दिखाएगी। इसीलिए जल्दी से काम ख़त्म कर लूँ, फिर आराम से बैठकर उसकी बात सुनूँगी। काम करने के चक्कर में वे खाना खाना भी भूल गई। तब तक मनन भी वर्षा को ले आ गया। सुरभि ने हंसते हुए देवरानी का स्वागत किया और जल्दी से उसके लिए ठंडा पानी और मिठाई ले आई और बोली, तुम बहुत थक गई होंगी, जल्दी से कपड़े वगैरह बदल लो, फिर मैं खाना लगाती हूँ। देवर जी भी भूखे होंगे। अरे भाभी, आपने खाना खाया या नहीं? मैं तो भूल ही गई। मेरे चक्कर में भाभी भी बैठी होंगी, आप भी अपना खाना हमारे साथ ही परोस लेना। मनन ने कहा, हाँ हाँ, मैं तो काम में खाना खाना भूल ही गई, तुम लोग खा लो फिर मैं खा लूँगी। मनन को भाभी की चिंता करते देख वर्षा का मुंह बन गया था। ये बात सुरभि नोटिस कर रही थी। तभी वर्षा ने सुरभि से पूछा, भैया तो कब के खाना खाए होंगे, लेकिन आप अभी तक क्यों नहीं खाई? वर्षा की बात का सुरभि ने जवाब दिया, क्योंकि तुम नहीं थी, जब तुम होती हो तो मुझे देवर की चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं रहती, लेकिन जब तुम नहीं थी तो उनकी जिम्मेदारी मेरे ऊपर थी और जब तक घर के सभी सदस्य खाना नहीं खा लेते हैं तब तक मैं खाना नहीं खाती, बस इसीलिए रुकी थी। अब तुम आ गई हो, संभालो अपनी जिम्मेदारी और अब आइंदा से अपने पति को अपने साथ लेकर ही जाना। जब रिश्तों में भरोसा ही नहीं है तो मेरे भरोसे तो बिल्कुल छोड़कर मत जाना। सुरभि ये बात तो समझती थी कि वर्षा को मनन का अपनी भाभी और उसके बच्चे से घुलना मिलना पसंद नहीं आता था, इसीलिए देवर भाभी के रिश्ते में उसने हँसी मजाक सीमित कर लेती थी। लेकिन जब वे घर में नहीं थी तो वे अपने फ़र्ज समझकर भी कर रही थी। लेकिन आज उसका ये सिला मिला था। वर्षा, तुम्हें बोलने की तमीज़ नहीं है, ये कैसा सवाल है? जब तुम्हें भाभी से इतनी ही परेशानी रहती है तो उनके सहारे घर छोड़कर मायके मत जाया करो। वे बेचारी तो बिल्कुल अपने बच्चे की तरह मेरी जिम्मेदारी उठाती हैं और तुम उनसे इस तरह का सवाल पूछकर अपनी गिरी हुई मानसिकता को दर्शा रही हो। रिश्तों में ये छोटी छोटी बातें ही बड़ा रूप ले लेती हैं। आज तुमने मेरी, मेरे और भाभी का बहुत दिल दुखाया है। वर्षा भी मन ही मन पछता रही थी कि उसने भाभी को ऐसा बोलकर अपने ही पैरों पर कुल्हाड़ी मार ली। अब मनन उसे जल्दी कहीं जाने नहीं देगा, लेकिन एक बार मुंह से निकली बात वापस नहीं आती। देवरानी के सवाल का जवाब तो सुरभि ने दे दिया, लेकिन उसके सवाल के पीछे उसकी मानसिकता समझ आ गई थी। देवर जी के प्रति अपनापन और ममता पर शक किया जा रहा था। उसी पल से अपने और देवर जी के रिश्ते सीमित कर लिया, सारा हंसी मजाक बंद कर लिया, जितना हो सकता दूरी बनाकर ही रखती। आशा करती हूँ आप सभी लोगों को हमारी ये कहानी पसंद आई होगी। आप लोगों की इस कहानी को लेकर क्या राय है हमें नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर बताइएगा और हमारे चैनल wani voice को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें।